अब इधर गोकुल में पूतना पहुची शुकदेव जी महराज कहते राजन कंसेन प्रहिता घोरा पूतना बालगातिनी सिसुम्सचार निघनन्ती पुरा ग्राम ब्रजा दिसो कंसेन प्रहिता घोरा कंस द्वारा भेजी गई घोर राक्षशी पूतना पूतना कौन है पूतान नयती इती पूतना जो बच्चो को मारती है वो पूतना है आज जैसे पूतना गई यहाँ तो उस्तब मनाया जा रहा था सब नाच रहते गा रहते जुम रहते लाला का दर्शन कर रहते कुछ गोपियां सुन्दर स्रिंगार करके मटके में माखन ले करके जा रही थी अब पूतना जैसे गोकुल की ओर आई उसने दूर से देखा गोपियां जा रही है सुन्दर वन के जा रही है और आवाज कान में आया नंद घर आनंद भयो जैकनिया लाल की जैसे कान में ये आवाज आया पूतना को लगा के पक्का इस घर में बालक हुआ है इसलिए सब मिल करके उस सब मना रही है और इस बालकों में अवस्य मारूंगे ऐसे तो छोड़ के नहीं जाओंगे अब पूतना जैसे गोपियों के पीछे-पीछे जाने की विचार बनाती है उसने स्वयम को देखा तो विकराल रूप है राक्षशी है तो पूतना ने विचार कि अगर ऐसे ही में चली गई तो सब हमको भगा देंगे सब के बीच में जाओंगे तो बहुत भीड़भाड है सब पहचान लेंगे राक्षशी है तो वहां से हमको सब भगा देंगे अब कैसे जाएं तो पूतना ने बुद्धी लगाया और क्या किया अपने माया द्वारा सरीर को स्वरुप को सुन्दर बनाया इतनी सुंदर बन के गई, इतनी सुंदर बन के गई, गोपियों ने देखा तो लगा कि कितनी सुंदर है, आज तक इतनी सुंदर हमारे गोकुल में, कोई नहीं दिखी ऐसा लग रहा है कि मानुस साक्षात बैकुंठ से लक्षमी जी भगवान का दर्शन करने के लिए आ रही है, इतनी सुंदर बन के गोपियों ने देखा, आज तक ऐसी सुंदर ता नहीं देखी जैसे भीतर गई, पूतना नंदरानी से कहते है कि मैयां बधाई हूँ, मैयां ने कहा कि इनको तो कभी देखा नहीं देखो कोई अंजान विक्ति आपके पास में आए और बोले कि हम आपको बहुत अच्छे से जानते हैं क्या आप हमको नहीं जानते क्या इस तरीके से बात करते हैं तो ऐसे परिस्थिति में हम ये भी नहीं बोल सकते हम आपको नहीं जानते बले ही पहचान में नहीं आ रहे हैं फिर भी बोलना पड़ता है हम आपको जानते बड़े अच्छे से जानते हैं आज ये सुदा जी कहती है कि आईए बैठ चाहिए घर में आई हैं बधाई दे रही है पूतना बोली कि मैया मैंने सुना कि आपके घर में लाला हुआ इसलिए हम बधाई देने के लिए आएं जैसे लाला के लिए बधाई दिया देखो कोई भी मा होती है न अगर कोई सामने वाला उसके बेटा की उसके बालक की तारीफ कर दे तो मा ऐसे ही खुस हो जाती प्यार से बुलो अब जैसे पूतना बीतर गई मैया बोली बैठ जाए अब पूतना जैसे बैठी तो थोड़ी देर में कहती मैया मैं बस आपके बालक का दर्शन करना चाहती हूँ एक बार एक बार लाला का दर्शन में करना चाहती हूँ मैया ने का इतनी सुन्दर है दर्शन के लिए आई वे तो कराई देती हूँ जैसे धगवान की दर्शन की चाहत उसने किया एक्षा प्रकट किया मैया बुली की देखो बीतर कनया सो रहा है जाकर के दर्शन करके आ जाई अब पूतना ने जैसे मैया कादेश पालिया उसके बाद में भीतर चली गई जैसे भगवान को पता लगा के पूतना मौसी आ रही है तो भगवान ने नयन को बंद किया अब राजा परिक्षित पूछ रहे प्रभू ऐसा कैसे हो सकता है भगवान का दर्शन करने के लिए पूतना इतनी सुंदर बन के आई भगवान एक बार देख देते तो क्या जाता देखना चाहिए न कोई आपके लिए तयार होके आया है लेकिन उन्होंने नयन बंद क्यों किया सुकदेव जी बोले महराज इसके पीछे बहुत से कारण किवल एक कारण ने तो बताईए कारण क्या है तब सुकदेव जी बोले कि देखो राजन ऐसा है कि भगवान को पता है कौन देखने योग्य है और कौन नहीं है उस पर कभी ना देखे जिस पर दृष्टी पात करने लायक ना हो जब राम जी जंगल में गए थे बनगमन भगवान स्री राम का हुआ तो सुर्पडखा आई थी भगवान से साधी करने के लिए आई थी कितनी सुन्दरवन के आई थी सुर्पडखा कहती है कि आपके समान पूरुस और हमारी समान नारी नहीं है हम इतने सुन्दर हैं लेकिन फिर भी राम जी ने सुर्पडखा को जवाब तो दिया लेकिन देख किसके और रहे हैं जानकी मया के और देख रहे हैं सिता जी को देख रहे हैं एक बार नजर उस पर नहीं डाला क्योंकि भगवान जानते हैं यह उस लायक नहीं है यहाँ पूतना ने भी वैसे ही काम करके आया बेस बदल करके आयी है भगवान ने एक बार भी नहीं देखा नित्र बंद कर दी जैसे आँख बंद किया सुकदेव जी बोले कि महाराज कारण और भी है देखो भगवान के दो नयन है न सुर्य और चंद्र है सुर्य देव और चंद्र देव भगवान के दो नयन है और सुर्य चंद्र आपस में बात करते हैं, ये राक्षशी आ रही है, इसको प्रवेस नहीं देना, इसलिए सुर्य चंद्र ने अपने लोग के गेट को बंद कर दिया, इसलिए भगवान ने नहीं बंद किया और ये भी हो सकता है, कुतना का भाव खराब था, अगर भगवान एक बार देखते, द्रिष्टि कर देते, तो हो सकता उसका भी भाव सुद्ध हो जाता भगवान को मारने के लिए आई थी, उसका मन बदल सकता था, इसलिए भगवान ने नयन को बंद किया और चौथा कारण ये भी है, कि देखो, आप भगवान के मंदिर गए हो, तो वहाँ पर बनावटी करके जाओगे, तो भगवान आपको नहीं देखेंगे जब भी आप भगवान के पास में जाईए, दुनिया के सामने तो खूब मेकप करके जाईए, सुन्दर बन के जाईए, दुनिया वाले केवल आपके बाहरी रूप को देखकर के आपको ज़ज करते हैं केवल आपके चेहरा को देखते हैं, आपके पहनावे को देखते हैं, आप कैसे लग रहे उसको देखते हैं, लेकिन भगवान ना आपके फेस को देखते हैं, ना आपके मेकप को देखते हैं, ना आपके कपड़े को देखते हैं, भगवान देखते तो केवल आपके मन को इसलिए भगवान के पास में जाना है तो केबल बाहर से नहीं भीतर से सुन्दर बनके जाई पूतना भीतर से तो काली है लेकिन बाहर से खूब सुन्दर बनके आई इसलिए भगवान ने उसके उपर दृष्टी नहीं डाला अब पूतना ने जैसे भगवान को देखा तो भगवान सो रहे हैं उसको ऐसा लगा कि गहरी नीद में नित्रबंद है अच्छा अवसर है जैसे पूतना ने भगवान को उठाया पालने में से उठाया और उठाने के बाद में दूद पिलाने लगी जहर मिला करके आई थी ले प्राण को खीच रहा है कश्ट होने लगा अब पूतना तडपने लगी रोने लगी चिलनाने लगी अरे वालक छोड़ दे छोड़ दे कश्ट हो रहा है लेकिन भगवान बोले देखो मोसी जिसको एक बार हम पकड़ते हैं फिर उसको छोड़ते नहीं है मुझे पकड़ना तो आता है छोड़ना हमको नहीं आता अब पूतना को लगा कैसा बिचित्र बालक है पहले तो इतना कश्ट दे रहा है इतना भारी है उपर से बोल भी रहा है ये तो बड़ा बिचित्र बालक है फिर भी चिलनाती बालक छोड़ दो छोड़ दो अब इतना पीडा हुआ वो अपने माया के सुरूप को कंट्रोल नहीं कर पाई वो अपने ही रूप में आ गई धगवान के सामने किसी का माया टिकने वाला भी नहीं यह माया पती और पूतना है माया बती माया पती के सामने दुनिया का माया नहीं चलता लोग कहते हैं न किसी ने हमारी उपर जादू टोना कर दिया होगा किसी ने कुछ कर दिया होगा पक्का इसलिए हमारे घर में अच्छा नहीं चल रहा है दुनिया के कोई भी बेक्ती चाहे कितना वड़ा तांत्रिक हो आपके उपर कुछ कर दे, जादू तोना कुछ भी कर दे लेकिन आप अपने भगवान की प्रति विश्वास रखते हैं आपके घर में भगवान हैं, भगवान की अच्छे से सेवा करते हैं तो दुनिया का कोई भी जादू तोना आदी सकती आपको थोड़ा सा भी आपका कोई नुक्सान नहीं पहुचा सकता क्योंकि आप माया पती के सरण में हैं लेकिन आप भगवान का भजन पुजन नहीं करते तब वो सारी चीजे असर डालता है प्यार से बोलो अब जब पूतना है यह चिला करके दोड़ने लगी भागने लगी आसमान के मार्ग से भाग रही है चिला रही है गोकुलवासी ने देखा भगवान को लेके जा रही है अब तो गोकुलवासी को अत्यांत भय हुआ डर लगने लगा हमारे छोटा सा छे दिन का बालक कितनी बड़ी राक्षय से ले जा रही है गोकुलवाशी के नजर में तो भगवान छोटे से साधारन बालक है भगवान के भगवत तो को ये नहीं जानते प्रेम भाव से सब देखते हैं सब पीछे पीछे भाग रहे हैं मैया ये सुदा भाग रहे हैं हमारे लाला को छोड़ दो मेरे पुत्र को छोड़ दो मेरे बालक को छोड़ दो समस्त गोकुलवा से चिल्ला रहे हैं इतने में जैसे आस्मान के मार्ग से गए भगवान ने सोचा अब इसका उद्धार कहा करूं कंस के बगीचे के उपर से भगवान ने जैसे पूतना के प्राण को खीचा उपर से जैसे जमिन में पठका पूतना धडाम से गिरी और जैसे नीचे गिरी वहां के जितने भी बड़े बड़े व्रिक्षते चुरुन या मास राजिंद्र चुरुन चुरुन हो गए इस प्रकार भगवान ने पूतना का उद्धार किया बोलिये पूतना मरदन भगवान की आज के आनंद की